तो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। तो आज हम लोग आ चुके हैं एक अलग प्लेस पे Trecking करने के लिए। जैसा कि मैं बता सकता हूँ आप लोग को, अभी ठीक सामने भाजे केव्स है, बट हम लोग वहाँ पे नहीं जाने वाले। ज़्यादा दूर नहीं है, काफ़ी पास में है, लेकिन वहाँ पे मैं जाने वाला नहीं हूँ। जाएंगे अभी हम लोग यहाँ से Visapur Fort, जो कि काफ़ी खूबसूरत किला है, वो बहुत बड़ा किला है, लोहगढ़ के बाजू में ही ठीक पड़ता है। और सामने जो दिख रहा है ना, ये झाड़ी के उस साइड लोहगढ़ किला है। और ठीक ये मेरे पीछे जो आप देख रहे हो ना, ये है Visapur Fort. हम लोग जाएंगे इसके ऊपर, अभी से हम जा ही रहे, यहाँ से करीब 6 किलोमीटर है। और मैं बता दूँ, वैसे मैं आया हूँ पुणे से। अभी मैं फ़िलहाल यहाँ पे 5 मिनट का ट्रैक करके मैं वो पेज पे पहुँच चुका हूँ जहाँ से Visapur Fort का ट्रैक स्टार्ट होता है। वैसे यहाँ से जो स्टार्ट होता है ना, ये बैक साइड से है और एक फ्रंट साइड से स्टार्ट होता है, जहाँ के लिए लोहगढ़ वाले रोड पे जाओगे ना आप, तो वहाँ से Visapur Fort का ट्रैक स्टार्ट होता है। वैसे मैं पीछे के साइड से जा रहा हूँ, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटा सा बोर्ड लगा हुआ है विसापुर करके। इसके ठीक यहाँ से हमें सीधा ऊपर ट्रैक करना है। और ये जो सामने दिख रहा है ना आप, वो लोहगढ़ किला है। और बस यहाँ से 5 मिनट का ट्रैक करने के बाद यहाँ से आपको लोहगढ़ किला का थोड़ा सा व्यू दिखेगा। और ऊपर का वेदर आप जो देख रहे हो ना, थोड़ा बारिश होने का चांस है आज। और यहाँ से थोड़ा ही आगे जाओगे ना आप, ये वाले सीढ़ी से आगे की तरफ, तो भाजे केव्स है। वैसे हम वहाँ पे नहीं जाएंगे क्योंकि भाजे केव्स ऑलरेडी मैंने विज़िट कर रखा है। तो आज हम लोग जाएंगे Visapur Fort. वैसे यहाँ से अभी ट्रैक स्टार्ट कर रहे हैं। और बस यहाँ का वेदर कुछ ऐसा है जो आप मेरे ऊपर देख रहे हैं। और यहाँ से अभी हम लोग ट्रैक स्टार्ट करने वाले हैं। वैसे तो अभी मैंने ट्रैक स्टार्ट कर दिया है। तो ये वाला जो है ना स्टार्टिंग का पॉइंट, वो सीधा ऐसे खड़ा हुआ है, जो कि आप देख सकते हो सामने, यहाँ से खड़ा खड़ा चढ़ाई है। और मेरे बैक साइड में जो देख रहे हो ना, वो आपको ठीक पीछे आपको लोहगढ़ का व्यू दिख रहा होगा। थोड़ी देर बाद वो थोड़ा दिखना बंद हो जाएगा। ऊपर जाने के बाद आपको काफ़ी अच्छा व्यू दिखेगा। एक और चीज़ आपको बता दूं, पहले ये थोड़ा मास्क निकाल लेता हूं मैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पसीना निकल रहा है। वैसे गर्मी तो नहीं है, लेकिन चल चल करके ऐसा गर्मी जैसा लग रहा है मुझे। और मैं वैसे बता दूं, यहाँ आने के लिए बहुत सिंपल है। अगर आप मुंबई और पुणे दोनों जगह से आप किसी जगह से भी आते हो, अगर आप पुणे से आते हो यहाँ, तो वहाँ से लोकल ट्रेन चलती है शिवाजी नगर टू लोनावाला, तो आप लोकल ट्रेन से आ सकते हो यहाँ। और मुंबई से आने के लिए आपको छत्रपति शिवाजी से करजत के लिए लोकल ट्रेन मिल जाएगी, वहाँ से आप बस या ऑटो करके आ सकते हैं। काफ़ी सिंपल है यहाँ आने का। और अगर आप पुणे की तरफ से आते हो लोकल ट्रेन से, तो आपको मालवली रेलवे स्टेशन उतरना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ से है ना सिर्फ 2 किलोमीटर है, वहाँ नीचे 2 किलोमीटर आप आओगे, वहाँ से ट्रैक स्टार्ट होता है। वैसे मालवली रेलवे स्टेशन से ये ट्रैक जो है ना टोटल 7 किलोमीटर का है।
लेकिन अगर आप नीचे तक आओगे तो 2 किलोमीटर पड़ेगा और काफ़ी सिंपल है। वहाँ से आप ऑटो करके भी आ सकते हैं, लेकिन मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप पैदल आ सकते हो, उतना कुछ हार्ड नहीं है। बाकी आप लोगों की मर्ज़ी। और मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, आज मैं है ना ऊपर नाइट कैंप करने वाला हूँ और देखते हैं कुछ जगह मिलता है तो नाइट कैंप ज़रूर करूँगा। वैसे काफ़ी लोग ऊपर करते हैं नाइट कैंप, मैंने वीडियो ही देख करके यहाँ पे आया हूँ। देखते हैं हम भी ऊपर नाइट कैंप करेंगे। अभी 5 बजने वाला है, 5 बजने को 6 मिनट बाकी है, तो देखते हैं ऊपर जाने में कितना टाइम लगता है। शायद अभी 3 घंटा लग सकता है मेरे हिसाब से, क्योंकि ये वाला जो रूट है ना ये काफ़ी बड़ा रूट है, शायद टाइम लग सकता है ये वाले रूट से। अभी फ़िलहाल गर्मी बहुत ज़्यादा लग रहा है, थोड़ा रेस्ट करते हैं फिर जाते हैं आगे। और इस साइड का सीन कुछ ऐसा यहाँ से दिखता है, जो कि आप अभी फ़िलहाल देख, इधर जो आप देख रहे हो ना, शायद बारिश हो रहा है या फिर क्लाउडी सा हो रखा है, वैसा मुझे कंफर्म पता नहीं। और इस साइड का व्यू कुछ ऐसा है, ठीक सामने आपको जो दिख रहा है ना वो है लोनावाला सिटी। वहाँ से भी काफ़ी ईजी है आने के लिए। वैसे हम लोग आए थे इस वाले mountain के उस साइड से, वहाँ से हम लोग चल के आए थे, यहाँ नीचे से हम लोग ट्रैक स्टार्ट किए थे। और वो ठीक सामने आप जो को जो दिख रहा है ना वहाँ पे पार्किंग है। अगर आप प्राइवेट व्हीकल लेकर आते हो तो वहाँ पे आप पार्किंग कर सकते हो। पार्किंग का 20 से 30 रुपया लेता है, प्राइवेट जगह रहता है वो। वहाँ पर आपका गाड़ी सेफ रहेगा अगर आप पैसे दे करके पार्किंग करते हो तो। फिलहाल अभी हम लोग ट्रैक कंटिन्यू ही रखते हैं। और इस साइड का सीन अभी फ़िलहाल काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है, जो कि आप देख रहे हो सामने। चलते हैं अभी फ़िलहाल ऊपर, ऊपर जाने के बाद और भी कुछ दिखता है तो मैं आप लोग दिखाता हूँ। तो भाई अभी हो चुका है बारिश स्टार्ट। भाई मैं बोल ही रहा था बारिश आएगा, लेकिन अभी स्टार्ट भी हो गया है बारिश। तेज़ स्पीड में तो नहीं है, लेकिन स्लो बारिश हो रहा है, शायद स्पीड में हो सकता है, कह नहीं सकता। मेरे बैकग्राउंड में जो देख रहे हो ना, ये पूरा का पूरा अभी क्लाउड क्लाउड हो रखा है। अभी थोड़ी देर पहले नीचे है ना काफ़ी क्लियर सा दिख रहा था, बट अभी है ना पूरा का पूरा क्लाउड ही हो गया। और वो सामने जो दिख रहा होगा आपको रोड, वो भी नहीं दिख रहा है अभी फ़िलहाल। और बारिश चालू हो गया है। वैसे मुझे बारिश ही चाहिए था, बारिश में मुझे काफ़ी मज़ा आता है। तो चलते हैं। वैसे मैंने रेनकोट लगा रखा है और कैमरा का तो टेंशन नहीं, वो तो वाटरप्रूफ है तो चलेगा। तो कोई नहीं, चलते हैं अभी आगे। मेरे साथ और भी भाई लोग हैं, लोकल है यहाँ से। और सामने देख रहे हो लोग भी Visapur Fort जा रहे हैं, बट वो लोग नाइट कैंप नहीं करने वाले, मैं तो नाइट कैंप करने वाला हूँ। तो देखते चलते हैं। वैसे बारिश हो रहा है अभी, बारिश का मज़ा लेते चलते हैं। अभी ठंड लगने लग गया, थोड़ी देर पहले काफ़ी गर्मी हो रहा था।
और अभी है ना थोड़ा ज़्यादा स्पीड होने लग गया बारिश। वैसे हवा तो नहीं चल रहा है, ये काफ़ी अच्छा है मेरे लिए। बाकी बारिश हो तो चलेगा, लेकिन हवा नहीं चलेगा तो मेरे लिए अच्छा है। फिलहाल चलते अभी तो आगे ही जा रहे हैं। ओ शिट,
धीरे से धीरे से।
और ये जो है ना पूरा का पूरा पिछलन सा हो गया अभी। और दो डॉग भी है हमारे साथ।
हम यहाँ पे आए थे पहले।
भाई अभी थोड़ा स्लो हो चुका है बारिश। अभी जो मैं पीछे आया ना, छोटा छोटा सा वाटरफॉल था, वो क्रॉस करके मैं आया। ऐसे नीचे पानी आ रहा था पत्थर से। अभी आगे और है वैसा। ऊपर में देख रहे हो आप बादल कितना खूबसूरत सा लग रहा है। और ये सामने जो है ना यही है Visapur Fort. इंस्टाग्राम में जो आप लोगों ने देखा होगा वो सीढ़ी से पानी बहुत सारा निकलता है, वो काफ़ी वायरल हुआ था। शायद हो सकता है आज वहाँ से पानी गिर रहा होगा। अगर गिरता है तो मैं दिखाता हूँ आप लोग को, क्योंकि वो काफ़ी अच्छा मेरे को सीन लगता है। और आज दिन भी अच्छा है जो मैं आज के दिन आया, क्योंकि बारिश है ना काफ़ी अच्छा खासा हो रहा है। सामने बादल देख रहे हो ऐसे चीरते हुए जा रहे हैं पहाड़ों को। और वो जो देख रहे हो ना वहाँ से अभी हम लोग को ऐसे ट्रैक करके ऊपर जाना है। भाई व्यू ख़तरनाक है, मैं कह नहीं सकता। मैं सोचा नहीं था कि आने के बाद ऐसा खूबसूरत सा व्यू दिखेगा, बट काफ़ी अच्छा व्यू है। और ये जो अभी है ना पूरा का पूरा घना जंगल है, ये जंगल होकर के हम लोग जा रहे हैं। यहाँ से अभी और भी ज़्यादा जंगल आ जाएगा, काफ़ी घना जंगल है आगे से। मैं वो जंगल भी क्रॉस करके दिखाता हूँ। अभी जो है ना ये काफ़ी घना सा जंगल मुझे लग रहा है। और मेरे सर के ऊपर भी देख रहे होंगे, ऊपर से नीचे से दाएं से बाएं से किसी जगह से खाली नहीं दिख रहा है। ये पूरा का पूरा अभी घना सा जंगल है। ये सामने भी आप देख सकते हो। और नीचे जो है ना पानी पानी हो रखा है बारिश की वजह से, और जूते में भी मेरे पानी भर गया है पूरा। वैसे मैं बता दूँ ये वाला जो रूट है ना ये काफ़ी हार्ड है, क्योंकि ये पूरा का पूरा जंगल सा हो रखा है। और हमें आगे जो है ना वो जहाँ से वाटरफॉल गिरता है ना उस वाले रूट से हमें जाना पड़ेगा ऊपर। तो यहाँ से अकेला नहीं आओगे तो काफ़ी अच्छा, आप लोगों के लिए अच्छा है, क्योंकि ये अकेला जाने जैसा रूट नहीं, थोड़ा बहुत डर तो लगेगा, बट हमारे साथ है ना 4-5 भाई लोग, उसके वजह से मुझे उतना डर तो नहीं लग रहा है। और काफ़ी मस्त है।
अभी जो है ना बारिश बिल्कुल ख़त्म हो गया है, बट पानी है ना अभी है नीचे थोड़ा थोड़ा। अभी हमें वहाँ से जाना है और सामने देख रहे हो वहाँ से वाटरफॉल काफ़ी खूबसूरत गिरता है monsoon के टाइम में। जब बहुत ज़्यादा monsoon रहता है ना उस टाइम में काफ़ी खूबसूरत गिरता है। बट अभी देखते हैं कैसा सीन रहता है वहाँ का। अभी शायद 2 घंटा मेरे हिसाब से और चलना पड़ेगा, ऐसा लग रहा है। फिलहाल मैंने रेनकोट उतार दिया है क्योंकि बारिश अभी पूरा का पूरा बंद हो गया है। और ये वाला जो आप देख रहे हो ना, यहाँ से वाटरफॉल आता था, लेकिन हम लोग यहाँ से ही अभी ट्रैक कर रहे हैं। ये जो पत्थर है ना, ये बड़ा बड़ा सा पत्थर, काफ़ी पिछलन है इस पर। मेरा Trecking शू हो करके भी स्लिप कर रहा है पाँव, तो आराम आराम से चलेंगे तो वो हमारे लिए अच्छा है। और अभी हवा थोड़ा चालू हो गया और भाई पाँव बहुत ज़्यादा स्लिप कर रहा है। बैक साइड में आपको तो कुछ दिख नहीं रहा होगा क्योंकि बादल भर रखा है, कांटा भी है बड़ा बड़ा। ये वाला सीन एंजॉय करो। तो सामने में देख रहे हो कितना बड़ा सा पेड़ है।
सेल्फी काढ.
वैसे अभी आप सामने का सीन देख रहे हो, काफ़ी क्लाउडी सा हो रखा है, नीचे कुछ भी नहीं दिख रहा अभी। और ठीक अभी यहाँ से हम लोग ट्रैक करके आ ही रहे थे। यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉल है जो कि आप देख रहे हो, यहाँ पे काफ़ी हर चीज़ मिलता है, चाय वगैरह, मैगी वगैरह, आपको ट्रैक का हर चीज़ यहाँ पे मिल जाता है। तो अभी यहाँ पे मैंने नींबू पानी पिया था क्योंकि काफ़ी थक रहा था इसलिए। और अभी ट्रैक कर रहे हैं और पीछे का व्यू जो आप देख रहे हो ना, पूरा का पूरा क्लाउडी सा हो रखा है, तो नीचे का तो कुछ दिखने वाला है नहीं, जो भी अभी फ़िलहाल जो अभी सामने का ही दिख रहा है। कितना टाइम लगेगा? चलेगा भाई, अभी काफ़ी थक चुका हूँ मैं, पूरा का पूरा बादल हो रखा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है। देख सकते हो आप, पास में भी कुछ नहीं दिख रहा है, इतना ज़्यादा यहाँ पे क्लाउडी हो गया, फिर पूरा का पूरा बादल है। और काफ़ी मज़ा आ रहा है भाई बादलों में। मैंने सोचा नहीं था ऐसा कुछ सीन रहेगा आने के बाद, बट काफ़ी खूबसूरत सीन है भाई। नीचे आप देख सकते हो कुछ भी नहीं दिख रहा है, दूर दूर तक आपको कुछ भी नहीं दिखेगा, दूर छोड़ पास में भी आपको कुछ नहीं दिखेगा। छोटा सा ये दुकान है बट अभी खुला नहीं है, नीचे वाला खुला था। और जाते टाइम पानी बोतल वगैरह मिल जाता है, लेकिन आप नीचे से ही लेकर आओ तो अच्छा है, क्योंकि ऊपर महंगा मिलेगा। और महंगा तो मिलेगा क्योंकि भाई वो लोग भी इतना ऊपर तक लेकर आते हैं, उन लोगों का मेहनत के हिसाब से सही है भाई, थोड़ा ज़्यादा प्राइस तो मिलेगा, 10-20 रुपया।
यहाँ पे देख सकते हो छोटा छोटा केव है, ऐसा ही सूखा पड़ा हुआ है अंदर, ऊपर से पानी का बूंद गिर रहा है। और फिलहाल शायद मुझे लग रहा है अभी भी 2 घंटा का ट्रैक बाकी है, क्योंकि अभी नीचे एक कपल जा रहे थे, उनसे मैंने पूछा, उन्होंने बताया अभी 2 घंटा और लगेगा ऊपर जाने में। देखता हूँ, अभी तो फ़िलहाल मैंने 2 ही बार रेस्ट किया और 3 घंटा से चल रहा हूँ। यहाँ पे भी एक केव है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भी एक बड़ा वाला केव है। इस अंदर से काफ़ी बड़ा है, अंधेरा है बिल्कुल क्योंकि कुछ दिख नहीं रहा है। ये भी काफ़ी बड़ा है बट अभी अंधेरा है। और यहाँ से सीन कुछ ऐसा है, ऊपर से पानी गिर रहा है अभी फ़िलहाल। और यहाँ पे एक हनुमान जी का मूर्ति है और इस साइड का व्यू कुछ ऐसा है। मैं आप लोग को बता रहा था वो जो सीढ़ी से पानी आ रहा था बहुत ज़्यादा, वो यही है। ये आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा है, बट बारिश के फुल बारिश का टाइम जो रहता है ना, उस टाइम में ये पूरा का पूरा यहाँ से पानी गिरता रहता है, बट अभी नहीं है। बट फिर भी व्यू काफ़ी अच्छा है। शायद अभी थोड़ा और बचा होगा ट्रैक। अभी फिर से बारिश चालू हो गया है, मुझे लग रहा है ऊपर में है ना पूरी रात बारिश होने वाला है, क्योंकि बादल तो हटने का नाम नहीं ले रहा है। बादल हटेगा तो नीचे का व्यू काफ़ी अच्छा दिखेगा, बट चारों साइड है ना अभी बादल लगा हुआ, उसकी वजह से कुछ दिख नहीं रहा है। पूरा पीछे आगे आप हर जगह देख सकते हो, धुंधला धुंधला हो रखा है। और यहाँ पे ये पानी का कुंड है, ऐसा है ना Visapur Fort पे काफ़ी सारा ऐसा कुंड है, काफ़ी सारा आपको दिखेगा। इस साइड भी बनाया है बट इधर अभी पानी नहीं है, ये वाला भरा हुआ है पानी पूरा। और इस साइड में जो आप देख रहे हो ना, ये पूरा का पूरा वॉल है। Visapur Fort को जब बनाया गया ना तब ये ऊंचा ऊंचा सा वॉल बनाया गया था उस टाइम। तो अभी है ना काफ़ी सारा अच्छा है और काफ़ी सारा खंडर हो रखा है, टूट गया है पूरा का पूरा। और मेरा आवाज़ भी टकरा कर आ रहा है किसी किसी टाइम, क्योंकि ऊपर में है ना अभी मैं अभी यहाँ पे अकेला पड़ गया। मेरे साथ जो बंदे थे 4-5 वो अभी आगे निकल गए। अगर बारिश कम होता तो ये सब कुंड आपको साफ साफ दिखता। देख रहे हो वहाँ पे 3-4 मेरे वो जो साथ में आ रहे थे वो भी, बट वो भी नहीं दिख रहा अभी दूर तक। भाई पूरा बादल भर रखा है यार।
और नाइट कैंप के लिए जगह भी ढूंढ लूँगा। अभी थोड़ा इसको एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं क्या क्या है ऊपर, पूरा अच्छा से एक्सप्लोर करेंगे। आधा आज आधा कल सुबह में। और कैंपिंग के लिए कुछ प्लेस भी ढूंढ लेता हूँ, वहाँ पे मैं कैंप कर लूँगा नाइट को। कोई अच्छा प्लेस ढूंढ करके मैं कैंप करने वाला हूँ। देखते हैं अगर कोई मिल गया साथ में कैंप करने के लिए तो उनके साथ भी कर लूँगा। और हवा है ना ऊपर में अभी काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रहा है, कोई नहीं चलते हैं। काफ़ी तेज़ हवा चल रहा है, नीचे पूरा का पूरा घाई है। ये पानी देख रहे हो वापस उड़ करके ऊपर आ रहा है, शायद आप लोग को दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा। भाई कितना खतरनाक सीन है। इस साइड में भी वाल है, यहाँ पे देख सकते हो। काफ़ी दूर तक तो टूटा हुआ था पूरा, नीचे ऐसा ही घाई दिख रहा था, बट यहाँ पे बचा हुआ है वाल, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है यहाँ पे। यहाँ से शायद लंबा दूर तक वाल मुझे लग रहा है, और दूर दूर तक आप देखोगे शायद आप लोग को दिख भी नहीं रहा होगा क्लियरली, बट मेरे को दिख रहा है यहाँ से दूर दूर तक। अभी ये पूरा का पूरा साइड साइड में दीवार है। भाई अभी Visapur Fort में <laughs> बोलूँ तो मैं खो गया। यहाँ पे कुछ ऐसा दिखा है, शायद पहले के ज़माने में इसके अंदर। वैसे ये कैंप करने के लिए अच्छा है, चारों साइड से घिरा हुआ है। यहाँ पे छोटा सा दरवाज़ा है और ऊपर अभी छत नहीं है, सब टूटा हुआ है। यहाँ पे शायद कोई कैंप, किसी ने कैंप भी किया था, ये देख रहे हो यहाँ पे।
वैसे मैं सच बोलूँ तो मैं खो गया अंदर में भाई, मुझे कुछ भी अभी पता ही नहीं चल रहा क्योंकि हर साइड है ना पूरा क्लाउडी क्लाउडी है। हमारे साथ एक छोटा डॉग है जो मेरे पीछे पीछे है, शायद ये हमारे साथ रहेगा तो अच्छा है। अभी फिर से बारिश भी चालू हो गया और हवा भी है अभी थोड़ा तेज। मैं मंदिर ढूंढ रहा हूँ, एक मंदिर था वहाँ पे मैं कैंप करने का सोच रहा हूँ। अभी यहाँ से शायद वो 1 किलोमीटर है, काफ़ी बड़ा है भाई ये किला और काफ़ी टाइम से मैं ऊपर घूम रहा हूँ बट मुझे कुछ दिखा नहीं और गूगल मैप का सहारा ले रहा हूँ अभी तो फ़िलहाल। और यहाँ पे थोड़ा सावधानी करके मुझे चलना पड़ रहा है क्योंकि जाते जाते है ना उधर नीचे घाई दिख जाता है और डॉग उधर चला गया। शायद मेरे साथ रहेगा तो अच्छी बात है, मुझे थोड़ा डर कम लगेगा रात को। यहाँ पे भी देख सकते हो इधर भी है, बट पता नहीं क्या है, बारिश अभी चालू हो गया है ज़्यादा तेज। यहाँ पे देख रहे हो पूरा खंडर खंडर है, तो सबका सब अभी टूट चुका है, तो पूरा का पूरा बना हुआ था। जगह तो अच्छा है वैसे कैंप करने के लिए, तो देख सकते हो आप। यहाँ पे सामने मुझे पहाड़ दिख रहा है, पूरा जंगल है आगे। मैं अकेला ही हूँ ऊपर, बाकी कोई भी मुझे नहीं दिख रहा है चारों साइड। हमारे साथ 3-4 लोग आए थे, वो भी रिटर्न चले गए। यहाँ से पूरा जंगल स्टार्ट हो रहा है, जंगल क्रॉस करके मुझे मंदिर के पास जाना है, वहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कैंप कर लूँगा रात को। बाकी भाई सीन तो ख़तरनाक है। अभी अंधेरा होना भी चालू हो गया, पूरा क्लाउडी क्लाउडी, कुछ दिख भी नहीं रहा है। अंधेरा हो जाएगा तो और भी कुछ नहीं दिखेगा, लाइट का सहारा लेना पड़ेगा मुझे। बाकी कोई दिख नहीं रहा है, शायद मंदिर के पास होंगे कैंपिंग करने के लिए बंदे लोग, तो मैं शायद उसके साथ कर सकूं कैंपिंग। चलते देखते हैं वहाँ पे कोई दिखता है कि नहीं। 7 बज चुका है क्योंकि थोड़ा अभी उजाला है ऊपर है इसलिए, वरना 7 बजे पूरा का पूरा अंधेरा हो जाता है। और ये सामने जंगल है, ये जंगल लग रहा है क्रॉस करके मुझे जाना पड़ेगा, ये वाला जंगल। तो चलते फिलहाल जंगल क्रॉस करके। मैं मंदिर के पास जा कर के वीडियो चालू करने वाला हूँ क्योंकि भाई कुछ ठीक नहीं लग रहा है इधर मुझे। आउच, कांटा है ये पूरा पेड़ जो है ना सब में खाली कांटा है बड़ा बड़ा, और मैं पता नहीं किधर आ गया भाई। चलते मंदिर के पास जा कर के मैं वीडियो चालू करूँगा। थोड़ा अंधेरा भी हो गया है और हमारे साथ ये और छोटा सा क्यूट सा डॉगी है साथ में आ रहे हैं। शायद महादेव मंदिर है इधर। फिलहाल तो मंदिर के पास आ चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे है ना अभी कोई भी नहीं है। ये पीछे जो आप देख रहे हो ना, ये महादेव मंदिर है। लोकेशन पे है ना शिव मंदिर लिखा है। यहाँ का कुछ ऐसा सीन है, अभी बिल्कुल अंधेरा होने वाला है और यहाँ पे मैं रुक नहीं सकता। जाएंगे उधर ही, प्लान बनाते रुकने का, क्योंकि यहाँ पे जो है ना पीछे मेरे पूरा जंगल है। ये देख सकते हो यहाँ पे पूरा का पूरा जंगल है और ठीक सामने यहाँ पे मंदिर है। पूरा क्लाउडी हो रखा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा किधर जाने का है। कोई अच्छी जगह ढूंढते हैं। मैं सोच रहा हूँ वो पीछे जो था ना वहाँ जा कर के रुक जाऊँ। और मैं अकेला ही हूँ ऊपर। देखते हैं कुछ जगह ढूंढ करके वहाँ पे कैंप करते हैं। भाई अभी पूरा का पूरा अंधेरा हो चुका है, मैं फ्लैश लाइट से काम चला रहा हूँ। पूरा का पूरा यहाँ पे अंधेरा हो चुका है। अभी मैं है ना ऊपर से उतर करके यहाँ नीचे एक गुफा में आ चुका हूँ, जो आपने शुरू शुरू में एक मूर्ति बना हुआ था, ये देख रहे हो। यहाँ पे अभी मैं आकर रुका हूँ। सामने ऐसा है बारिश हो रहा है अभी बहुत ज़्यादा, जैसा कि आप देख सकते हो। और आवाज़ है ना भाई अलग अलग जानवरों का आ रहा है अभी। और इस साइड देख सकते हो दो गुफा है, आपने देखा होगा पहले। अंदर पूरा का पूरा चमगादड़ भरे हुए, देखो ऊपर उड़ रहे, इधर उधर उड़ रहे, अंदर पूरा का पूरा चमगादड़ भरे हुए। और इसमें भी पूरा का पूरा चमगादड़ भरा हुआ है। ये देखो लाइट दिखाते कितना सारा उड़ रहा है इधर उधर। तो भाई सीन कुछ ऐसा है यहाँ का। और बारिश अभी क्या काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो रहा है। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे कैंप कर लूँ ये वाले जगह पे, क्योंकि यहाँ से नाइट को ट्रैक करेंगे ना पब्लिक लोग तो उतना डर नहीं रहेगा यहाँ पे। यहाँ पे मैंने कुछ आग लगाने की कोशिश किया था लेकिन लगा नहीं, क्योंकि सारा का सारा लकड़ी गीला हुआ है, उसकी वजह से कुछ आग लगा नहीं। और सामान कुछ ऐसा है। अभी कैंप सेटअप करेंगे यहाँ पर। कैंप सेटअप करने के बाद भाई मैं सो जाऊँगा आंख बंद करके सीधा। पहले कैंप सेटअप कर लेता हूँ मैं। भाई अभी हमने हमारा कैंप को सेटअप कर लिया है। ये अभी हमने हमारा कैंप सेटअप कर लिया और सारा सामान मैंने अंदर डाल दिया। सब मुझे अभी ठीक करना पड़ेगा, कोने में डालना पड़ेगा। और अंदर 3-4 लाइट मैंने लगा रखा है ताकि उजाला दिखे। और इस साइड में देख सकते हो भाई, अभी ये यहाँ से पानी, सीढ़ी से बहुत ज़्यादा पानी अभी आ रहा है। बारिश काफ़ी तेज़ हो रहा है और हवा भी चल रहा है। अच्छा हुआ मैंने ऊपर नहीं लगाया कैंप, क्योंकि ऊपर में है ना हवा का थोड़ा डर रहता है। कोई नहीं, अभी मैं फ्लैश लाइट से काम चला रहा हूँ, अकेला हूँ मैं, बाकी कोई भी नहीं है इधर। अंदर मैंने प्लान किया, लेकिन उन अंदर जाने के बाद ना कुछ आवाज़ नहीं आता बाहर का, इसलिए मैंने सोचा यहाँ पे ही मैं प्लान कर लूँ। तो मैंने बाहर में ही लगाया है, ठीक बाहर में। अंदर में दो गुफा है, अंदर नहीं गया मैं। अभी फ़िलहाल तो सो जाते हैं क्योंकि चमगादड़ बहुत ज़्यादा उड़ रहा है यहाँ पे। और ठीक सुबह उठेंगे, अभी क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक लाठी भी <laughs> रखा है, अंदर में था, उसको मैंने बाहर ला के रख दिया। और काफ़ी ज़्यादा तेज़ अभी बारिश हो रहा है भाई, रुकने का तो नाम नहीं ले रहा है। ये ऊपर से देख रहे हो कैसे पानी गिर रहा है। चलो अभी फ़िलहाल कैंप के अंदर जाते हैं। और यहाँ पे मैंने सारा सामान बराबर कर दिया। और ये देख रहे हो ऊपर में 1, 2 और एक ये पीछे 3 लाइट जल रहा है, एक इधर है इमरजेंसी के लिए। बस अंदर अपना सेटअप कर लिया, अभी सो जाएंगे यहाँ पे अपना योगा मैट पे। टाइम अभी भी 8 बज चुके हैं, कोई नहीं सो जाते अभी। कल सुबह उठते हैं, सुबह उठ करके देखते हैं क्या क्या विज़िट करेंगे। ऊपर फिर जाऊंगा मैं, थोड़ा ही ऊपर है, ज़्यादा नहीं है, क्योंकि अभी आज है ना क्लाउड ही ज़्यादा था, उसकी वजह से कुछ दिखा नहीं। बट सुबह जा कर के देखेंगे ऊपर का क्या सीन है। अभी फ़िलहाल सो जाते हैं, गुड नाइट। तो गाइस गुड मॉर्निंग भाई, अभी तो सुबह के 6 बज चुके हैं, काफ़ी अंधेरा था। मैं सुबह 5 बजे सीट पे मैंने कैंप किया था ना, वहाँ से 5 बजे ही सुबह को मैं ऊपर चलना चालू कर दिया, क्योंकि रात को है ना बहुत ज़्यादा अलग अलग टाइप का आवाज़ आ रहा था। तो कोई नहीं, अभी तो मैं फ़िलहाल वैसे ऊपर आ चुका हूँ। और यहाँ से देख रहे हो यहाँ पे व्यू पॉइंट है। अभी भी थोड़ा बहुत अंधेरा है, कैमरा में उतना क्लियर दिख नहीं रहा होगा। हवा है ना काफ़ी तेज़ है और पूरा का पूरा क्लाउड सा हो रखा है, अभी भी कुछ नीचे दिख नहीं रहा है। जहाँ तक कि आप देख सकते हो, ये देख रहे हो नीचे पूरा का पूरा गाई है, लेकिन कुछ उतना क्लियर दिख नहीं रहा होगा। और यहाँ पे देख रहे हो दो टोप है, एक बड़ा एक टूटा हुआ है यहाँ पे देख सकते हो, और ये वाला है ना बड़ा वाला तोप है, काफ़ी बड़ा ये। और हम जाएंगे इसके नीचे, जो कि यहाँ से मुझे एक गुफा वाला रास्ता दिखा, मैं दिखाता हूँ आप लोग को। यहाँ से अंडरग्राउंड एक रास्ता नीचे की तरफ जाता है शायद, मुझे पता नहीं है, लेकिन मैं जाकर देखता हूँ। ये वाला रास्ता है ना, मुझे ऐसा लग रहा है नीचे अंडरग्राउंड जाता है, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ से हमें शायद नीचे जाने का रास्ता है, ये देख सकते हो। और यहाँ पे ना छोटा छोटा सा कितना खूबसूरत सा हो रखा है।
वाह भाई, अलग ही लेवल का यहाँ पे देख सकते हो, ये नीचे जाता है ये वाला रास्ता, और एक यहाँ से छोटा सा लेडर है जो कि ऊपर जाता है। यहाँ से व्यू पॉइंट है, मैं इसके ऊपर भी जाकर दिखाता हूँ, बट कुछ दिखेगा नहीं क्योंकि क्लाउड क्लाउड हो रखा है। भाई मस्त सीन है यार यहाँ से। जैसा कि आप देख सकते हो, ये वाला नीचे से मैं आया था, सॉरी ऐसे इसके ऊपर से मैं आया था, यहाँ से मैं ऐसे नीचे आया हूँ। एक और नीचे जाता है ये रास्ता, यहाँ से देख सकते हो आप, ऐसे ये पूरा का पूरा ऐसे डिज़ाइन बना हुआ है। और ड्राइंग शॉट में ये काफ़ी खूबसूरत दिखता है, बट ऐसे उतना खूबसूरत नहीं दिखता है। और वैसे क्लाउड पूरा का पूरा भरा हुआ है तो उसकी वजह से और भी उतना क्लियर नहीं दिख रहा है। बट वहाँ भी हम जाते हैं अभी। यहाँ से मुझे दोबारा नीचे उतरना पड़ेगा, तो पहले नीचे उतरते हैं। यहाँ पे ना दो दरवाज़ा है, जैसा कि एक यहाँ पे था ये वाला दरवाज़ा, एक दूसरा ये वाला दरवाज़ा है। दरवाज़ा का वैसे नाम तो पता नहीं। ये दूसरा दरवाज़ा क्रॉस करने के बाद पता नहीं क्या, वैसे यहाँ पे मिट्टी भर गया है ना, तो ये दरवाज़ा है ना काफ़ी छोटा हो गया है, झुककर नीचे से आना पड़ता है, क्योंकि ये पूरा का पूरा मिट्टी भर चुका है अभी नीचे। क्यों ये जितना भी पत्थर वगैरह है ना, ये टूट टूट कर गिर गया हुआ है ऊपर से, इसकी वजह से ना ये ज़्यादा ऊंचा दिख रहा है। और इस साइड से शायद ऊपर जाने का रास्ता होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। और हम लोग आए इसके ऊपर से, ऐसे नीचे हम आए थे। ये वाला वॉल देख सकते हैं, ये पूरा व्यू पॉइंट है। यहाँ से दूसरा रास्ता ऊपर जाने के लिए, ऊपर देखता हूँ जाकर कैसा रास्ता है। वैसे अभी फ़िलहाल गुफा से तो बाहर आ गया हूँ, आगे चलते हैं, कुछ देखते हैं और कुछ दिखता है तो, क्योंकि यहाँ पे अभी मैं 2 घंटा एक्सप्लोर करने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी बड़ा ये किला है। कल शाम को भी मैंने शायद ज़्यादा एक्सप्लोर किया। इस साइड देख सकते हो भाई, कितना ख़तरनाक हवा से ये धुआं पूरा आ रहा है इस साइड। मैं सोच रहा हूँ शायद ये क्लाउड हट जाए ना तो काफ़ी अच्छा सीन दिखेगा नीचे का। क्लाउड क्लाउड हो रखा है ना, उसके वजह से ना उतना क्लियर तो नहीं दिख रहा है। कल इवनिंग टाइम भी नहीं दिख रहा था और अभी बारिश भी नहीं हो रहा है। और अभी टाइम हो चुका है 6:09। अभी सनसेट भी सनराइज़ भी नहीं दिखने वाला है, क्योंकि सनराइज़ का टाइम है 6:15 बजे, लेकिन इतना क्लाउड होने की वजह से सनराइज़ बिल्कुल नहीं दिखने वाला है मुझे। और शायद हवा की वजह से आवाज़ भी क्लियर नहीं जा रहा होगा। वैसे भाई ये Visapur Fort है ना, काफ़ी औसम है भाई। वैसे कल रात से मैं अकेला ही हूँ ये किला पे। अभी थोड़ी देर पहले अच्छा मौसम था, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा बारिश चालू हो गया फिर से। इसकी वजह से मुझे रेनकोट डालना पड़ा। अभी काफ़ी ज़्यादा तेज़ बारिश चालू हो गया भाई। बारिश का कुछ आता ही पता नहीं कब आ रहा है कब जा रहा है। और हवा काफ़ी तेज़ है यहाँ पे, देख रहे हो दो कुंड है पानी के लिए, दो कुंड है छोटा छोटा, और एक नीचे भी है 2-3 कुंड वहाँ पे, शायद आप लोग को दिख नहीं रहा होगा। और भाई काफ़ी तेज़ अभी बारिश चालू हो गया है, काफ़ी तेज़। फिलहाल नीचे जाते हैं, हमें ऐसे ऐसे करके वहाँ ठीक सामने से ऐसे करके हमें पूरा राउंड मारना है Visapur Fort का। आज पूरा राउंड मारने वाला हूँ मैं। यहाँ पे पूरा वाल टूटा हुआ है इस लाइन में इतना, और यहाँ से फिर वाल स्टार्ट हो रहा है, ये देख रहे हो। अभी इस वाल को पकड़ के हम जाने वाले हैं, क्योंकि अभी मैं थोड़ी देर पहले ऊपर से वो जो कुंड था ना वो गलत रास्ता में पकड़ लिया, सेंटर सेंटर में जाने लग गया। मुझे साइड साइड में जा कर के पूरा देखना है। और यहाँ का घाई देखो भाई, नीचे का कितना खतरनाक सा हो रखा है, ये देखो नीचे। ये पहले पूरा वाल था, लेकिन अभी ये पूरा का पूरा टूट चुका है। यहाँ से कुछ पता ही नहीं चल रहा कि यहाँ पे वाल था, लेकिन था, बट पूरा का पूरा टूट चुका है। और इस साइड में देखो अभी वाल है साइड साइड में, ये वाल पकड़ के हम इसी को ट्रेल समझ करके इसके ही साइड साइड में मैं जा रहा हूँ। और यहाँ पे छोटे छोटे ऐसा खिड़की टाइप का बना हुआ है, जो नीचे के नज़ारों को देखने के लिए है, व्यू पॉइंट टाइप का बना हुआ है। यहाँ से व्यू भाई खतरनाक हवा आ रहा है भाई, खतरनाक। ये देखो, लेकिन कुछ भी नहीं दिख रहा है, हवा ज़्यादा तेज होने की वजह से कुछ नहीं दिख रहा है भाई। और बारिश अभी स्लो हो रहा है, लेकिन हो रहा है बारिश, रुकने का तो नाम नहीं ले रहा है। अभी करीब 15 मिनट से हो रहा है बारिश। ये वाल जो है ना चारों साइड में था, बट अभी नहीं है चारों साइड में। सुन रहे होंगे आप, यहाँ पे मेंढक का आवाज़ है ना काफ़ी ज़्यादा आ रहा है।
अभी सुबह हो चुका है, बिल्कुल 7 बज चुका है, लेकिन मेंढक का आवाज़ है ना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आ रहा है और दूर दूर तक कोई भी नहीं दिख रहा है भाई, कोई भी नहीं दिख रहा है। बस ये वॉल है और इससे निकलता हुआ एक क्लाउड है, धुआं जैसा निकल रहा है और कुछ नहीं है, बिल्कुल शांत है यहाँ पे। देखते हैं आगे क्या दिखता है, वो भी मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये वाला ख़त्म हो गया, यहाँ से सिर्फ वॉल है छोटा सा पतला सा, यहाँ देख सकते हो आप ये वाला वॉल है, लेकिन कुछ भी नहीं दिख रहा है, नीचे भी नहीं दिख रहा है, ऊपर भी नहीं दिख रहा है, पूरा क्लाउड सा हो रखा है। हर एक मीटर पे ऐसा ऐसा होल बना हुआ है। और ये वाल का ऊंचाई करीब 5 फीट के आसपास है, किसी किसी जगह पे 7-7 फीट 8-8 फीट भी पहुंच जाता है। हवा काफ़ी तेज है, बहुत ज़्यादा तेज हवा। और पता नहीं मैं कहाँ पहुंच गया हूँ अभी, कोई व्यू पॉइंट पे पहुंचा हूँ मैं अभी। चलते चलते कुछ तो दिख नहीं रहा है क्लाउड की वजह से, लेकिन फिर भी पहुंच गया हूँ, पता नहीं किधर। सीन देखो भाई यहाँ का, पीछे पूरा हर जगह जगह पे पानी भरा हुआ है। तो भाई अभी तो फ़िलहाल मैं वहाँ उस जगह पे पहुँच गया हूँ जहाँ लोहगढ़ की साइड से जहाँ से ट्रैक स्टार्ट होता है ना, वहाँ पे मैं अभी पहुँच गया हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला जो है ना पैच, ये लोहगढ़, यहाँ से आप नीचे जाओगे तो लोहगढ़ वाला रोड आएगा, वहाँ से ये वाला ट्रैक स्टार्ट होता है। तो अभी मैं उस साइड से यहाँ तक आ गया हूँ। अभी मुझे और जाना है शायद काफ़ी ज़्यादा है, अभी जितना आया उतना अभी और जाना है। 1 घंटा से चल रहा हूँ, 7:13 हो गया अभी टाइम। और कोई नहीं, बस हवा काफ़ी ज़्यादा तेज़ है यहाँ पे, हर साइड से हवा आ रहा है इधर। और यहाँ का व्यू देखो भाई कैसा सुंदर है। यहाँ पे थोड़ा बहुत तो दिख रहा है नीचे ग्रीन ग्रीन सा भी दिख रहा है थोड़ा बहुत, बाकी क्लाउड बहुत ज़्यादा है यार, उसकी वजह से उतना क्लियर कुछ भी दिख नहीं रहा है। और यहाँ पे देख रहे हो कुछ टूरिस्ट लोग आए हुए थोड़े बहुत, जो कि लोहगढ़ साइड से अभी मॉर्निंग का ट्रैक करके आए हुए। तो कोई नहीं, चलते अभी आगे, आगे जा कर के।
जब आप लोहगढ़ की तरफ से ट्रैक करके आओगे ना तो उसके ठीक सामने में आपको ये दो केव दिखेगा छोटा छोटा। जैसा कि अंदर देख सकते हो अभी पूरा का पूरा मिट्टी भर चुका है। वैसे काफ़ी बड़ा है लेकिन अंदर मिट्टी भरने की वजह से ये काफ़ी छोटा हो चुका है। और इतना छोटा छोटा सा दरवाज़ा है यहाँ पे। इस साइड में भी एक केव है, वो भी मैं आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पे वैसे कोई केव नहीं है, बट यहाँ पे देख रहे हो ऊपर से पानी गिर रहा है थोड़ा थोड़ा सा। अभी हम लोग जाएंगे इस साइड से आगे की तरफ। लोहगढ़ की तरफ से आने के बाद यहाँ पे भी आपको एक बोर्ड दिखेगा महादेव मंदिर का, जो कि मैं आपको दिखाया था ना कल नाइट को, उसका ही यहाँ पे भी एक बोर्ड लगा हुआ है। और ठीक सामने में जंगल है पूरा। अभी नीचे में आपको 2-3 घर दिखेगा, वो देखो सामने है, वहाँ पे 2-3 घर दिख रहा है। अभी चलते हैं आगे, कुछ दिखता है तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ज़रूर। और एक शायद आगे एक व्यू पॉइंट है, बड़ा वाला व्यू पॉइंट, मैं वहाँ से कुछ व्यू दिखाता हूँ। दिखेगा तो सही है, नहीं दिखेगा तो कोई बात नहीं, ये व्लॉग ख़त्म कर देंगे। बाकी आगे मैं व्यू पॉइंट पे जा कर के दिखाता हूँ। और साइड साइड में इस किला का सबसे बड़ा लेक मुझे दिख गया। ये जो देख रहे हो ये इस किला का सबसे बड़ा लेक है, लेकिन अभी पानी ज़्यादा नहीं है, कम है, लेकिन पानी है अभी फ़िलहाल। और ये सामने जो है ना ये पूरा फॉरेस्ट है, पूरा का पूरा जंगल है घना सा। और मैं अभी नीचे जा रहा हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, मेरी 10 बजे की ट्रेन है, तो इसलिए मैं अभी नीचे उतरना चालू कर दे रहा हूँ क्योंकि अभी 8 बज चुका है और 2 घंटे में मैं शायद रेलवे स्टेशन पे पहुँच जाऊँ। देखता हूँ अगर वो ट्रेन छूट गई तो दूसरी ट्रेन 2 बजे है, इसलिए मैं 10 बजे वाली कोशिश करूँगा ट्रेन पकड़ने का। तो फ़िलहाल अभी थोड़ा जल्दी जल्दी जा रहे हैं। ये वाला फॉरेस्ट लाइन है ना, ये क्रॉस करके अभी 1 किलोमीटर ऊपर ही चलना है। इस जंगल के साइड साइड में चल रहा हूँ।
बाकी भाई सीन तो मस्त था, जो बात बोलूँ खतरनाक सीन है। अभी और भी ज़्यादा बारिश होगा ना तो ये हर जगह से वाटरफॉल जाता हुआ दिखेगा। ये देखो यहाँ पे भी वाटरफॉल का जगह है, लेकिन अभी उतना ज़्यादा बारिश नहीं हो रहा है इसलिए अभी वाटरफॉल नहीं जा रहा है, वरना बारिश के टाइम में हर जगह से वाटरफॉल आपको जाते हुए दिखेगा। और क्लाउड ही ज़्यादा होने की वजह से कुछ व्यू दिख नहीं रहा है, वरना मैं आपको पावना लेक, लोहगढ़ किला और लोनावला का काफ़ी सुंदर सुंदर mountain मैं आप लोग को दिखा देता। यहाँ पे काफ़ी सारा किला है लोनावला में, यहाँ से टिकोना ये सब मैं आपको दिखा देता, लेकिन क्लाउड ज़्यादा होने की वजह से मैं कुछ नहीं दिखा सकता। बहुत ज़्यादा क्लाउड है यहाँ, 10 कदम के बाद कुछ दिख नहीं रहा है। monsoon के टाइम के लिए सही है। अभी फ़िलहाल तो मैंने नीचे उतरना चालू कर दिया। इस वाले रास्ते से हम लोग रात को चढ़े थे, शाम को चढ़े थे। अभी इसी वाले रास्ते से हम उतर रहे हैं नीचे। नीचे उतर करके व्लॉग को एंड करता हूँ। जहाँ से हमने वो ट्रैक स्टार्ट किया था ना, वहाँ पे उतर करके मैं व्लॉग को एंड करता हूँ, क्योंकि पूरा क्लाउड है अभी तो फ़िलहाल। नीचे उतरते टाइम भी क्लाउड ही दिख रहा है मुझे। तो भाई अभी तो आधा से ज़्यादा मैं नीचे उतर गया हूँ। मेरे पाँव में चोट लग गया बहुत हेवी। ये बहुत पिछलन वाला रास्ता है, इसकी वजह से देखो यहाँ चोट लग गया बहुत ख़तरनाक। अच्छा हुआ ज़्यादा नहीं लगा, लेकिन दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा। और ये देखो नीचे आपको विलेज दिख रहा होगा। बहुत ये नीचे वाला मिट्टी जो है ना Trecking वाला, ये काफ़ी ज़्यादा पिछलन पिछलन हो रखा है। ऊपर में पूरा क्लाउडी भर गया है, नीचे में थोड़ा साफ अभी दिख रहा है क्लियर। शायद मैं पहुंच जाऊंगा 10 बजे तक। सामने देखो पूरा बादल लगा हुआ है और सामने आपको दिख रहा होगा विलेज, वो मेन हाईवे है, मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे है वो ठीक सामने।
तो भाई हो गया है प्रॉब्लम, जिस रास्ते से उतरना था वो रास्ता मैंने छोड़ दिया, वो रास्ता मैं भूल गया, पता नहीं किधर था। अभी जो मैं उतर रहा हूँ ये शायद पैटर्न ऐसा कुछ नाम है, वो वाले रास्ते से उतर रहा हूँ। यहाँ से मुझे जाना पड़ेगा अभी रेलवे स्टेशन। ये देखो, और ऊपर का वेदर देखो भाई कितना ख़तरनाक सा लग रहा है। वो पहाड़ के ऊपर बादल है और इस साइड ये वाटरफॉल का रास्ता है। यहाँ से देखो कितने सारे पब्लिक आ रहे हैं। इधर से मुझे नीचे उतरना है अभी। और सामने ये विलेज का व्यू है जो कि आप अभी देख रहे हो। तो यहाँ से अभी मुझे नीचे उतरना है। मुझे यहाँ पर आने के बाद मुझे ऐसा लगा कि मैं रास्ता भटक गया हूँ। जो रास्ता से उतरने वाला था वो रास्ता मैं भटक गया। ये जो रास्ता है ना, ये भी Trecking करने के लिए है, लेकिन ये दूसरा रास्ता है। पता नहीं यहाँ से कितना टाइम लगेगा मुझे जाने में। वैसे अभी ज़्यादा नीचे नहीं जाना है। मैं नीचे पब्लिक लोग को देखा हूँ आते हुए, तो उसको ही देख देख करके मैं नीचे उतर रहा हूँ। भाई monsoon सच में लग रहा है अब चालू हो गया है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले जो इतना बादल नहीं था ना, वो आज बहुत ज़्यादा दिख रहा है बादल। ये देखो हर साइड साइड आपको दिख रहा होगा बादल। चलते फिलहाल नीचे, काफ़ी टाइम से उतर रहा हूँ मैं, बहुत ज़्यादा टाइम लग गया मुझे। नीचे उतर कर मिलते हैं आप लोगों से। तो भाई मैं फ़िलहाल तो नीचे आ गया हूँ ट्रैक करके। ऊपर का वेदर देख सकते हो इस साइड का, पहाड़ों के ऊपर अभी बादल पूरा लग रहा है। और बस हमारा ट्रैक ये कंप्लीट हो गया। फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट एडवेंचर के साथ और नेक्स्ट व्लॉग के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।